मल्टीवर्सल सागा का अगला बड़ा इवेंट kang Dynasty होगा, जिसमें हम ऑब्वियसली कैंग को एज द मेन विलन देखने वाले हैं। लेकिन कैंग के एक्टर यानी कि जोनाथन मेजर्स की रियल लाइफ कॉम्प्लिकेशन की वजह से चीजें अभी थोड़ी सी कंफ्यूजिंग है कि एमसीयू आखिरकार कैंग को एज द मल्टीवर्सल का रियल थ्रेट कंसिडर कर भी रही है या फिर नहीं। आपको अगर नहीं पता हो तो मैं आपको बता दूं कि जोनाथन मेजर्स की गर्लफ्रेंड ने ही उनके ऊपर एक डोमेस्टिक वायलेंस का केस फाइल किया है, जिसके ऊपर कोर्ट में अभी हियरिंग चली रही है और इसके ऊपर सुनवाई आखिर कभी आएगी इसके ऊपर अभी कुछ भी नहीं कहा जा सकता। लेकिन इसके ऊपर पूरी की पूरी एमसीयू डिपेंडेंट है, यानी कि अगर जोनाथन मेजर्स बिल्कुल ही गिल्टी प्रूव हो जाते हैं तो उनसे हटकर वो किसी दूसरे कैरेक्टर को मल्टीवर्सल का विलन बता सकती है या फिर इसी वाले एक्टर को वापस से रिकास्ट करके कैंग को ही एज द मेन विलन दिखा सकती है। लेकिन अगर वो गिल्टी प्रूव नहीं होते तो चीजें बिल्कुल ही वेल एंड गुड है। और साथ ही में बीच में भी ऐसी रूमर्स आई थी कि कैंग को बिल्कुल ही मार्वल रिप्लेस कर सकता है और डॉक्टर डूम को ही as the main villain introduce भी कर सकता है अगले आने वाली एवेंजर्स की मूवी जो कि kang Dynasty है उसके टाइटल को भी चेंज करवाते हुए डूम डिस्टोपिया कर दिया जाएगा और मल्टीवर्सल का थ्रेट का एंगल सीधा ही कैंग से शिफ्ट करके बिल्कुल ही फोकस कर दिया जाएगा डॉक्टर डूम के ऊपर। लेकिन अभी काइंड ऑफ थोड़ा सा कंफर्मेशन आया है और बहुत सारे ऐसे भी अपडेट्स आई हैं जिनके ऊपर आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, जिसके बारे में सुनकर आपको थोड़ा बहुत आइडिया हो जाएगा कि मार्वल आखिरकार आगे जाकर क्या ही प्लान कर रही है। तो बिना किसी देरी के चलिए इस वाले टॉपिक को जल्दी से जल्द शुरू करते हैं। लेकिन ऑब्वियसली इस वाले वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको छोटा सा एक रिक्वेस्ट कर दूं कि आप इस वाले चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को भी जरूर से हिट कर देना ताकि आप हमारी फ्यूचर में आने वाली ऐसी सभी इंटरेस्टिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन बिल्कुल भी मिस ना करो। पहले पहले तो क्वांटम मेनिया के स्क्रीन राइटर यानी कि जेफ लवनेस जो कि kang Dynasty को भी स्क्रीन राइट करने वाले थे, उनके साथ साथ इस मूवी के डायरेक्टर यानी कि डेस्टिन डैनियल ने भी इस मूवी को छोड़ दिया है। तो इसे भी देखकर हमें थोड़ा बहुत तो आइडिया चल ही चुका है कि इस मूवी को ड्रॉप करने के लिए थोड़ी बहुत तो इशूज आ ही रही है। इतना भी अगर काफी नहीं था तो जोना रॉबिन्सन जो कि एक जाने माने एमसीयू के ही इंसाइडर माने जाते हैं, उन्होंने ये स्टेटमेंट पास कर दिया कि एमसीयू भी काफी ज्यादा डिसअपॉइंटेड है क्वांटम मेनिया के ही लोएस्ट रेटिंग को देखकर, और वो इसका रीजन सीधा ही ठहरा रहे हैं कैंग के ही कैरेक्टर के ऊपर। तो इसके लिए ही एमसीयू अभी प्लान कर रहा है कि वो कैंग को बिल्कुल ही साइडलाइन कर देगा और Avengers Kang Dynasty को ही हटाकर एवेंजर्स इटर्निटी और Avengers 5 का नाम ही कर दिया जाएगा। चीजें अभी थोड़ी सी गड़बड़ नजर आ ही रही थी कि एक और न्यूज सोर्स ने इसको कंफर्म कर दिया कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि मार्वल अभी कैंग की स्टोरी लाइन से हटके किसी एक दूसरे स्टोरी लाइन पे फोकस अभी कर रहा है। ये सभी बिल्कुल ही बकवास चीजें हैं क्योंकि मार्वल के प्लान अभी भी मल्टीवर्सल सागा के ऊपर कैंग की स्टोरी लाइन पर फोकस करना है। लेकिन ये चीज कंफर्म नहीं है कि वो kang Dynasty में जाकर जोनाथन मेजर्स को ही एज द कैंग कास्ट करेंगे या फिर किसी दूसरे एक्टर को इस वाले किरदार में रिकास्ट कर दिया जाए। खैर ये तो सभी रूमर्स और अपडेट की बात थी, लेकिन हम मार्वल के प्रोजेक्ट के ऊपर ही थोड़ा सा नजर डालते हैं कि आखिरकार मार्वल की स्टोरी के अकॉर्डिंग एमसीयू अपने कौन से फ्यूचर को ही सेटअप कर रही है। रिसेंटली जब हमने लोकी का सीजन टू देखा था तो उसके एंडिंग को देखकर हमें एक थोड़ा सा मार्वल एक क्लिफ हैंगर के साथ ही छोड़कर जा रहा है, जहां पर वो इस वाले एंडिंग से कैंग की स्टोरी लाइन से मूव ऑन कर भी सकती है या फिर इस वाले स्टोरी से ही कंटिन्यू कर सकती है। क्योंकि एंडिंग में हमने देखा था कि मॉर्बियस ने इस चीज को साफ साफ कह दिया कि अभी टीवीए का असल मकसद मल्टीवर्सल ट्री को ही प्रोटेक्ट करना होगा और हम सभी को पता है कि मल्टीवर्सल ट्री के ऊपर कौन ही बड़ा खतरा मंडरा रहा है। जी हाँ, काउंसिल ऑफ कैंगसी। और जिस चीज को वो आगे जाकर मेंशन भी करते हैं कि कैंग के वेरिएंट को हमें अभी डिटेक्ट करना होगा और उन सबको ही रोकना टीवीए का भी मेन काम होगा। और साथ ही में उन्होंने क्वांटम मेनिया के इवेंट के ऊपर भी थोड़ा सा फोकस किया, जहां पर उन्होंने ये मेंशन किया कि इसमें भी एक कैंग का इंट्रोडक्शन हुआ था जो कि शायद से मल्टीवर्सल के लिए खतरा भी हो सकता था, लेकिन उसको एवेंजर्स ने ही संभाल लिया था। तो इससे ही दो दो पॉसिबिलिटी निकल जाती है, यानी कि अगर एमसीयू कैंग के स्टोरी लाइन के साथ बिल्कुल भी कंटिन्यू नहीं करना चाहती तो वो ऐसा ही मेंशन कर सकते हैं कि टीवी असल में इजीली सभी कैंग के वेरिएंट को संभाल पा रही है, लेकिन अगर उनका कैंग की स्टोरी लाइन से बिल्कुल भी मूव करने का मोटिव नहीं होगा तो वो ऐसा भी कह सकते हैं कि टीवी अकेले में कैंग की वेरिएंट का सामना बिल्कुल भी नहीं कर पाती, तो ऐसे में उनको एक सुपर हीरो का एक ग्रुप चाहिए रहेगा जो कि सीधा ही आगे जाके सेटअप करेगा kang Dynasty की स्टोरी लाइन से, जिसका थोड़ा बहुत झलक हमें डेडपूल 3 की मूवी से देखने को मिल जाएगा, क्योंकि अभी के रूमर के हिसाब से डेडपूल 3 का प्लॉट इसी अराउंड ही रिवॉल्व करेगा, जहां पर डेडपूल 3 का इन्वॉल्वमेंट सीधा ही होने वाला है टीवीए से, जहां पर अभी हमें ऐसा जानने को मिल रहा है कि डेडपूल और वुल्वरीन मिलकर टीवी के साथ काम करेंगे और एक मल्टीवर्सल थ्रेट को ही रोकने का कोशिश करेंगे। तो ऐसा बिलीव किया जा रहा है कि डेडपूल 3 में हमें किसी तरीके का एक कैंग का वेरिएंट दिखाया जा सकता है, जिस वाले वेरिएंट को रोकने के लिए डेडपूल 3 का पूरा स्टोरी लाइन सेटअप होने वाला है। तो अगर मार्वल का कैंग स्टोरी लाइन से मूव ऑन करने का अगर प्लान होगा तो इसका शुरुआत इसी मूवी से ही हो जाएगा, लेकिन अगर इस वाले मूवी में हमें कैंग के ऊपर मेनली फोकस किया जाएगा तो आप इस चीज को बिल्कुल इग्नोर कर दो कि आगे जाकर हमें किसी दूसरे कैरेक्टर को मल्टीवर्सल थ्रेट ही दिखाया जाएगा, क्योंकि ऑब्वियसली डेडपूल 3 ड्रॉप होने के साथ साथ और इतने ज्यादा प्रोजेक्ट बिल्कुल भी नहीं बचे हैं जिसमें एक नए ही विलन को इंट्रोड्यूस करके उसका भी कैरेक्टर डेवलपमेंट दिखाया जाए। तो ऐसे में अगर डेडपूल 3 में अगर हमें कैंग का मेंशन होता हुआ दिखाई दिया तो जरूर से कैंग ही आगे जाके kang Dynasty का विलन बनेगा। और इस वाले चीज को मैं इसलिए इतने ज्यादा बिलीवेबल तरीके से बता रहा हूँ क्योंकि डेनियल आरपीके के हिसाब से फैंटास्टिक फोर, शैंग-ची 2 और डेडपूल 3 का स्टोरी लाइन इस तरीके से हमें दिखाया जाएगा जो कि सीधा ही आगे जाके सेटअप करे kang Dynasty और सीक्रेट वार्स को ही। और साथ ही में स्पाइडरमैन 4 का भी स्टोरी लाइन कुछ इसी अराउंड रिवॉल्व करेगा, जिस, जिसके ऊपर हमने ऑलरेडी एक कंप्लीटली वीडियो ही बना रखी है, जिस, जिसको आप हमारे आई कार्ड को चेक करके इस वीडियो को एक्सप्लोर कर सकते हो। खैर अगर हम वापस आए इसी टॉपिक पे तो आपको तो पता ही होगा कि एवेंजर्स इन्फिनिटी वॉर में जब हमने थैनोस को देखा था तो उसका बिल्डअप करीब करीब 10 साल पहले ही एवेंजर्स 1 से शुरू हो गया था, जिसके एंडिंग पे हमने थैनोस के कैरेक्टर को ही देखा था, लेकिन उसको जॉश ब्रॉलिन नहीं प्ले कर रहे थे बल्कि उसको डेमियन पोर्टर ही प्ले कर रहे थे। जी हाँ, इस वाले कैरेक्टर को आगे जाकर इन्फिनिटी वॉर में वापस से रिकास्ट कर लिया गया जॉश ब्रॉलिन के नाम से। तो ये मार्वल के लिए इतनी भी ज्यादा बड़ी टास्क नहीं होगी एक नए ही एक्टर को रिकास्ट करने के लिए, क्योंकि जब थैनोस के कैरेक्टर को रिकास्ट किया जा रहा था उस टाइम पर मल्टीवर्सल एंगल बिल्कुल भी एग्जिस्ट नहीं करता था, लेकिन अभी जब मल्टीवर्सल का एंगल एग्जिस्ट ही कर रहा है तो किसी दूसरे एक्टर को वो कास्ट करके सीधा ही बता सकते हैं कि ये कैंग का कोई दूसरा वेरिएंट है जो कि असल में प्राइम कैंग है। जी हाँ, तो रिपोर्ट्स और र्यूमर्स को देखकर मुझे तो अभी फिलहाल ऐसा ही लग रहा है कि मार्वल अपने उसी वाले प्लान पर स्टिक है जो कि आगे जाकर वो एग्जीक्यूट करेंगे kang Dynasty में। लेकिन इस चीज के ऊपर कंप्लीटली नहीं कहा जा सकता कि हम जॉनथन मेजर्स को ही एज द कैंग देखेंगे या फिर किसी नए एक्टर को। खैर, आप इस वाले लंबे चौड़े सिचुएशन के ऊपर क्या ही टिप्पणी देना चाहते हो? क्या आप चाहते हो कि kang Dynasty में कैंग को हटाकर किसी दूसरे विलन को इंट्रोड्यूस कर दिया जाए, या फिर आप कैंग के रिकास्ट से बिल्कुल ही सहमत होगे? इसके बारे में आपकी वैल्यूएबल कमेंट्स भी comment सेक्शन में जरूर से लिख के बता देना। और साथ ही में ऐसी सभी इंटरेस्टिंग वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना।